नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे लक्जमबर्ग के बारे में। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ये लिखा है भैया लक्जमबर्ग है सबका बाप, लाइफ सेट हो जाएगी, सब करोड़पति क्यों बन जाते हैं लक्जमबर्ग जाते ही। हालांकि लक्जमबर्ग के बारे में वीडियो आपने बहुत देखे होंगे, लेकिन हम कुछ नई बातें करेंगे जिनका हो सकता है आपको पता नहीं होगा। घिसी-पिटी बातें पे विश्वास नहीं करते क्योंकि हर बार कुछ नई बातें होगी तो आपको बहुत सारी जानकारी समझ में आएगी। तो इस पर हम डिटेल से बात करेंगे कि लक्जमबर्ग में लोग क्यों जाना चाहते हैं। मेरे पास सबसे ज्यादा यूरोप की लक्जमबर्ग की इंक्वायरी आती है, या फिर इसका रीजन क्या है, वहां पे क्या स्थिति है, लक्जमबर्ग के बारे में बात करेंगे। अगर आप लक्जमबर्ग जाना चाहते हैं तो बहुत सारी चीजों का आपको पता होना जरूरी है। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। लक्जमबर्ग का वैसे आपको पता होगा, यह लक्जमबर्ग है साथियों, यहाँ एक छोटा सा कंट्री है। अगर इसको और थोड़ा सा मिनिमाइज करेंगे तो ये दिखना बंद हो जाता है। नजदीक में अगर कंट्री की बात करें तो देख सकते हैं बेल्जियम है, इधर फ्रांस की बॉर्डर लगता है, इधर बेल्जियम की बॉर्डर लगती है, इधर जर्मनी और ऊपर नीदरलैंड आ जाता है। तो जाहिर सी बात है कि भाई ये जो देश हैं तो लैंग्वेज भी फिर यहीं की चलेगी। एक पुर्तगाल, यहाँ के पुर्तगीज लोग ज्यादा हैं, बेल्जियम के हैं, पेरिस के हैं, यहाँ के लोग सबसे ज्यादा यहाँ पे रहते हैं। इस देश की पॉपुलेशन आपको पता है यूरोप में सबसे कम है, लगभग साढ़े छह लाख पॉपुलेशन है, जिसमें भी चालीस परसेंट लोग हैं जो बाहर के लोग रहते हैं। और वर्ल्ड का शायद ये उन देशों में शामिल है जहां पे बीस प्रतिशत लोग इनका मिलीनियर हैं। जी हाँ, यानी ये बात समझो कि करोड़पति लोग हैं बीस प्रतिशत लोग। जैसे इंडिया में बहुत माइनस दो चार है ना, वैसे यहाँ पे बीस परसेंट लोग ऐसे हैं जिनके पास बीस तीस पचास करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी है। तो ये उन यानी रिच कंट्री के मैन में आता है, आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे। और इस कंट्री की अगर बात करें तो छोटा सा देश है, मात्र अस्सी किलोमीटर इसकी लंबाई है और पचास किलोमीटर इसकी चौड़ाई है। तो समझ सकते हैं कि लक्जमबर्ग नाम भी उसका लक्जमबर्ग ही है, राजधानी भी उसकी वही है और एकदम छोटी सी कंट्री है। एक जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को उन्होंने यूरो, जो वहाँ की करेंसी है यूरो जिसको मानते हैं, वो उन्होंने अपनाई थी यूरो में, यूरोप में शामिल होने के बाद में, आपको सबको पता होगा। और यहाँ पे इसी को देखते हुए बैंक सबसे ज्यादा है। बैंक सबसे ज्यादा भैया रीजन क्या है, जहां पे पैसा ज्यादा होगा वहां पे बैंक ज्यादा होंगे। जिस जो चीज वहां पे ज्यादा होती है तो वही चीज वहां पे ज्यादा होगी ना। यहाँ पे इतनी सारी बैंक है कि आप सोच नहीं सकते। वर्ल्ड की रिचेस्ट कंट्रीज को माना गया है। यहाँ पे एवरेज सैलरी भी आप सोच नहीं सकते जितनी तनख्वाह आपको मिल जाती है। और गवर्नमेंट के पास इतना पैसा है कि सब कुछ वो फ्री देती है आपको। ट्रांसपोर्ट सबसे बड़ी चीज होती है, यूरोप में महंगा पड़ता है, ट्रांसपोर्ट फ्री, एजुकेशन फ्री, आपको जो भी गवर्नमेंट की सुविधाएं जो इंडिया में आपका चालीस परसेंट तक टैक्स लेके सरकार नहीं दे पाती, वो यहाँ पे आपको फ्री मिल जाती है। इसका कारण क्या है कि यहाँ पे एवरेज सैलरी पर कैपिटा के हिसाब से बात करें तो एक आदमी एक लाख पच्चीस हजार डॉलर कमाता है। एक लाख पच्चीस हजार डॉलर की मैं बात कर रहा हूं, तो आप समझ लो कि एक करोड़ रुपए से एक आदमी की तनख्वाह यहाँ पे ज्यादा मिल जाती है। और सबसे बड़ी, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर आप तनख्वाह के बारे में बताते हैं, टैक्स नहीं बताते। तो भाई साहब टैक्स की बात यह कि इस देश में दो लाख यूरो तक आपका कोई टैक्स नहीं लगेगा। दो लाख यूरो कितना होता है आप कैलकुलेशन कर लेना, उतनी सैलरी कमाओगे तब तक कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा। और कल तक अगर बात करें तो कंपनियों पर भी टैक्स नहीं था। इंडिया में कंपनियों पे पचास परसेंट टैक्स टैक्स लग जाता है, बहुत सारे यूरोप देशों में लगता है। यहाँ पे अब जाके सरकार ने पंद्रह प्रतिशत टैक्स किया है, जिसमें लगभग साढ़े सात सौ के करीब, आंकड़ा मुझे एग्जैक्ट नहीं है, लेकिन इतना टैक्स उन कंपनियों पे भी लगाया है गवर्नमेंट ने पंद्रह परसेंट के लगभग। तो मुझे नहीं लगता कोई ज्यादा होगा। देश इतना रिच क्यों है, इतना पैसे वाला क्यों है, लोगों के पास इतना पैसा, इसका मेन रीजन क्या है? यहाँ पे सबसे ज्यादा आयरन है और स्टील है, यानी लोहा और स्टील का उत्पादन सबसे ज्यादा इस देश में किया जाता है। और अपनी एक कंपनी है, आपको तो आपको पता होगा, उनका नाम तो सुना होगा ना, स्टील मैन मित्तल कंपनी, वो इंडियन ओरिजिन आपको सबको पता है, उसकी भी यहाँ पे हेड ऑफिस है लक्जमबर्ग में, क्योंकि यहाँ पे स्टील है, लोहा है, और ये स्टील और लोहा सब यूरोप देशों को सप्लाई करते हैं, सबसे ज़्यादा जर्मनी में वगैरह में जाता है, और वो पैसा यहाँ पे गवर्नमेंट के पास आता है और वही पैसा गवर्नमेंट पे खर्च, इन लोगों अपने लोगों पे खर्च करती है। दूसरी बात, क्राइम रेट की बात करें तो बिल्कुल जीरो है, यहाँ पे एकदम अच्छा माहौल मिल जाता है, कोई लड़ाई झगड़े वाला सुकून का माहौल है एकदम, तो टेंशन लेने की यहाँ पे जरूरत नहीं होती आम आदमी को। पेंशन की बात करें तो साठ साल के बाद में इंडिया में रिटायर होने बाद में भैया क्या मिलता है? कुछ भी नहीं मिलता। यहाँ पे चार हजार यूरो आपको महीने के महीने गवर्नमेंट देती है। आप प्राइवेट जॉब में हो चाहे किसी भी जॉब में हो, चार हजार यूरो का मतलब सीधा सीधा बनता है चार लाख रुपए सरकार रिटायर होने के बाद में पर मंथ इसमें घर पे देती है। एवरेज सैलरी अगर कोई आदमी वहां पे पैसा कमाता है तो एवरेज सैलरी कम से कम साढ़े चार हजार या साढ़े चार हजार यूरो, चार से पांच लाख महीने का बंदा यहाँ पे आराम से यहाँ पे कमाई जा सकती है। और यहाँ पे एज के हिसाब से भी सैलरी मिलती है। जैसे कोई पंद्रह साल का बच्चा काम कर रहा है तो उसको लगभग ग्यारह यूरो के हिसाब से सैलरी मिलेगी। और ग्यारह पंद्रह साल से मान लो सत्रह साल का बच्चा काम कर रहा है, पंद्रह साल से सत्रह साल के बीच में कोई बच्चा अगर है तो उसको सत्रह यूरो पर हावर इसमें सैलरी मिलती है। और अठारह साल से ऊपर का कोई बच्चा है तो उसको अठारह अठारह यूरो से ऊपर से सैलरी इसको मिल जाती है। तो आप समझ सकते हैं कि अठारह यूरो पर आवर आपको कम से कम जो बच्चे टाइप के जॉब होते हैं ना, वो बच्चे भी यहाँ पे जॉब करते हैं तो उनको इतनी तनख्वाह मिल जाती है। वीजा की बात करें तो यहाँ पे डी कैटेगरी का वीजा होता है, एक विजिट वीजा होता है, दो वीजा मोस्टली सब देशों के होते हैं, विजिट और वर्क परमिट। अब यहाँ पे वर्क परमिट नहीं बोल के डी वीजा बोला जाता है। डी वीजा में लॉन्ग टर्म वीजा होता है, जो आप जाओगे तो आपके पासपोर्ट में 90 डेज का वीजा लगता है, जिसमें आपको वहां जाने के बाद वो वीजा आपका एक साल का कन्वर्ट हो जाता है, जिसमें डी वीजा में आप स्टूडेंट वीजा भी लेके जा सकते हैं, या फिर आपको वर्क परमिट वीजा भी ले जा सकते हैं, या फिर अपनी फैमिली से रिलेटेड आपका वीजा आप जाना चाहते हैं वहां पे रहने के लिए, तो भी आपको डी वीजा ही यहाँ पे मिलेगा। इस वीजा को लेने का प्रोसेसिंग टाइम लगभग आप ये मान के सकते हैं कि महीने भर में आपको ये वीजा आराम से मिल जाता है। चार्जेस की बात करें तो भाई अगर आप यूरोप में जाते हैं, लक्जमबर्ग में जाते हैं, तो लाइफ स्टाइल यहाँ की थोड़ी कॉस्टली पड़ती है। हालांकि गवर्नमेंट लगभग चीज़ें फ्री दे रही है, लेकिन और भी बहुत सारी चीज़ें होती है जिसका पैसा लगता है। तो एवरेज अगर आपको वहाँ पे जाना है तो आपके अकाउंट में पैसा कितना होना चाहिए? एक दिन का खर्चा लगभग सत्तर यूरो माना गया है कि सत्तर यूरो आपका पर डे का खर्चा, यानी इंडिया का सात हजार रुपये आपको अपनी जेब के हिसाब से होना जरूरी है। और वीजा चार्ज की बात करें तो लगभग सौ यूरो के समथिंग टोटल कैटेगरी के सब लोगों के, सब देशों के वीजा के करीब सौ यूरो के समथिंग आप मान सकते हैं। साठ यूरो, सत्तर यूरो, अस्सी यूरो, सौ यूरो, इतना यानी सात हजार, आठ हजार, दस हजार, बारह हजार में आपको किसी भी देश का वीजा यहाँ पे मिल सकता है। पीआर की बात करें तो पीआर अगर आप अप्लाई करते हैं तो पाँच साल तक अगर आप वहाँ पे अच्छे अच्छा अपना परफॉर्मेंस देते हैं बिना कोई लड़ाई झगड़े के आपका, तो आपको रिकॉर्ड के हिसाब से पाँच साल बाद आप पीआर अप्लाई कर सकते हैं। और आपको अगर वहाँ पे मान लो शादी कर ली, मैरिज आपकी हो जाती है, तो मात्र तीन साल के बाद में आप पीआर के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। पाँच पाँच साल और तीन साल दो ऑप्शन है। शादी कर लेते हैं तो तीन साल में आप अप्लाई कर सकते हैं, और जॉब के भी पे हैं तो आपको पाँच साल में पीआर बाद में अप्लाई करने का मौका मिलता है। अब बात आ जाती है यार इंडियन लोग यहाँ पे कितने रहते हैं, तो गवर्नमेंट आंकड़े के अनुसार तो भैया पाँच हज़ार के समथिंग बताए गए हैं कि पाँच हज़ार इंडियन लोग इस देश में रहते हैं। लेकिन मैं मानता हूं कि आठ दस हज़ार लोग इंडियन लोग यहाँ पे रहते हैं, जो डायरेक्टली इनडायरेक्टली। अब गवर्नमेंट के पास डेटा कौन सा होता है, जो इंडिया से गए हैं वो विजिट में गए चाहे वो परमिट में गए, समझ गए, या पर, या फिर वर्क परमिट में गए। लेकिन एग्जाम्पल समझो कि और बहुत सारे देश में आप जॉब कर रहे हैं, वहां से सीधा इस देश में चले गए, तो इंडिया सरकार के पास कहाँ से डाटा आएगा आप बता सकते हैं। तो मेरे हिसाब से जस्ट इसको डबल कर सकते हैं, दस हज़ार के करीब इंडियन लोग अभी के टाइम में, मेरा जो आंकड़ा है यहाँ पे इंडियन लोग रह रहे हैं, जिसमें एजुकेशन भी है, वर्क परमिट भी है, जॉब भी है, विजिट में तो उसके आंकड़े तो अपने पास नहीं है, पीआर वगैरह, तो इस प्रकार से इंडियन लोग यहाँ पे इतने रह रहे हैं। अब लक्जमबर्ग आपको पता है साथियों, और जो देश हैं उसमें हर चीज में एक्स्ट्रा है। यहाँ पे लोग दो करोड़ तक ईयरली कमा सकते हैं। मैंने इसीलिए हेडिंग डाली थी ना, लक्जमबर्ग सबका बाप, इसलिए है कि लक्जमबर्ग न्यूजीलैंड वगैरह के बाद में शायद यहाँ पे इतनी तनख्वाह कोई देश में मिलती होगी जितनी भाई अमेरिका में भी नहीं मिलती, यूके वीएसए कनाडा वगैरह में इतनी तनख्वाह नहीं मिलती जितनी यहाँ पे मिल सकती है। अब जाने के तरीके में अलग अलग प्रोसेस हो सकता है। आप विजिट में जाएं, यूरोप में जाने का सबसे बेस्ट तरीका स्टडी वीजा में लोग जाते हैं, क्योंकि स्टडी वीजा आसानी से मिल जाता है, प्रोफाइल अपनी कंप्लीट आईलेट्स का एग्जाम देना होता है, जा सकते हैं, लेकिन उसमें पैसा बहुत ज़्यादा लगता है। हाई प्रोफाइल लोग होते हैं जिनकी एजुकेशन अच्छी होती है, हाई प्रोफाइल वहाँ पे यहाँ पे जॉब है, जैसे फर्स्ट ग्रेड डॉक्टर है, है ना, इंजीनियर वगैरह, इस प्रकार की जितनी भी कैटेगरी की जॉब है उनके लिए भी आसान होता है। बाकी जो नॉर्मल आप जो वीडियो देख रहे हैं आपके लिए थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि अगर इसी तरीके से जाने लग गए तो भाई यहाँ पे भीड़ बढ़ जाएगी। बाकी लक्जमबर्ग जाने का फिलहाल के टाइम में क्रेज है, हर आदमी लक्जमबर्ग जाना चाहता है, लेकिन जाने के तरीके तो कम है, बिल्कुल शॉर्ट है। अब जाते कितने हैं वो तो फाइल पे डिपेंड करता है कि आपकी फाइल कैसी है, क्या स्थिति है। हालांकि इसके नाम से लोगों को बेवकूफ़ भी अच्छा बनाया जाता है। आप किसी भी एजेंट को जो लोग काम करते हैं उनको किसी को भी बोल दो, कोई आपको ये नहीं बोलेगा कि यार सॉरी मेरे पास लक्जमबर्ग का काम नहीं है। सब लोग एग्री करते हैं कि हाँ जी आ जाओ, हम भेज देंगे आपको, लेकिन इन बातों में सच्चाई नहीं है। अगर बात करें तो देख सकते हैं ये एक ग्राफ दिख रहा है आपको, है ना, इसमें देखेंगे तो आठ साल से चौदह साल का ये जो ग्रीन है ना, इसमें ये है लगभग पिचासी परसेंट आबादी, लगभग चौबीस परसेंट आबादी ऐसी है जिनकी उम्र आठ साल से चौदह साल है। आप वर्किंग एज देख सकते हैं, यह है वर्किंग एज, चौवन परसेंट लोग यहाँ पे जॉब करते हैं और लगभग आप देख सकते हैं बाईस परसेंट लोग हैं जो आबादी इनकी बूढ़ी हो चुकी है, तो यहाँ पे वर्करों की काफी कमी है। इस देश में रहने वाले लोग देख सकते हैं तिरसठ परसेंट लोग हैं वो जो लोकल लक्जमबर्ग के लोग हैं, लक्जमबर्ग जिसको बोल सकते हैं। उसके बाद में है पुर्तगीज हैं, लगभग तेरह परसेंट हैं, फ्रांस फ्रेंच के लोग यहाँ पे पाँच परसेंट हैं, इटली के लोग पाँच परसेंट रहते हैं, जर्मनी के यहाँ पे दो परसेंट रहते हैं, अदर यूरोप के लोग हैं वो सात परसेंट रहते हैं और अदर एथिक इसमें पाँच परसेंट में जैसे इंडिया, एशियन वगैरह बहुत सारे देशों के लोग आ जाते हैं। तो इस तरीके से लोग रहते हैं। आप भी भैया ट्राई कर सकते हैं, जा सकते हैं, किस्मत सबको अब आजमाना चाहिए। बाकी आपकी प्रोफाइल पे सब कुछ डिपेंड करता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।